बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। बोलो श्री Satguru महाराज की जय। अब बहुत कहूँ मैं केता, करी है इशारत, दिल आवे तो लीजो सलूक, सुख पाए कहे श्री महामत, सुख पाए कहे श्री महामत। राग श्री। सोइ सोहागिन धाम में जो कर सीत रोशन। प्रणाम जी। प्राणाधार सुंदर साथ जी, अभी अभी हमने महात्मा श्री यदुनंदन जी के मुख से इसी वाणी का गायन सुना। तो वाणी गायन सुनते सुनते मन में विचार आया कि इसी विषय में अगर बात करें, इसी विषय में प्रकाश डालने का प्रयास करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इस प्रकरण में वैसे तो संपूर्ण ब्रह्मवाणी सार्वभौमिक है, सर्वकालिक है। ऐसा नहीं है कि आज उसकी उपयोगिता है, इससे पहले नहीं थी या भविष्य में कम होने वाली है। लेकिन क्योंकि हमें तो वर्तमान में रहना है, भूतकाल से शिक्षा लेकर के वर्तमान को सुधारना है ताकि भविष्य हमारा अच्छा हो सके, इसीलिए इस प्रकरण का भाव समझ करके, और भाव समझने का तात्पर्य ये होता है कि हम उसको आत्मसात करें, तो उसके लिए सबसे पहले हम इस प्रकरण को समझते हैं कि इसमें महामती जी हम सब सुंदर साथ को क्या कहना चाह रही हैं। चौपाई है, सोइ सोहागिन धाम में जो करसी इत रोशन। भाषा की सुंदरता को भी देखिए, एक क्योंकि ये ग्रंथ है लिखित रूप में है, किसी न किसी भाषा में लिखी गई है, ये हिंदी भाषा में है, तो किसी भी भाषा में कोई ग्रंथ अवतरित हुई है अथवा लिखी गई है तो उसकी भाषा की सुंदरता के माध्यम से भी आपको उसका भाव पता चलता है।
कौन से अलंकार का प्रयोग किया गया है वो आप समझ जाते हैं तो आपको पता चलता है कि उसका वास्तविक अर्थ क्या है। केवल शाब्दिक अर्थ खोजेंगे, केवल शाब्दिक अर्थों में पढ़ेंगे तो आपको आधा अधूरा अर्थ ही समझ में आएगा। यहाँ काव्यगत सुंदरता के भाव को से अगर हम देखें इस चौपाई को, तो इसमें आधी बात कह करके, आधा वाक्य कह करके पूरी बात समझा दी गई है। कैसे? कि सोइ सोहागिन धाम में जो करसी इत रोशन। सोई और जो, ये दो शब्द बहुत महत्वपूर्ण है यहाँ पर, कि परम धाम की वही ब्रह्म सृष्टि है। सुहागिन अर्थात ब्रह्म सृष्टि, परम धाम की ब्रह्म सृष्टि वही है जो करसी इत रोशन। रोशन अर्थात प्रकाश, उजाला, लाइट। कि इस जागनी के ब्रह्मांड में जो रोशन करने वाली है, जो भी ब्रह्म सृष्टि ज्ञान का उजाला करने वाली है, वही ब्रह्म सृष्टि है। इसका तात्पर्य क्या है कि जिस किसी सुंदर साथ ने ब्रह्मवाणी के उजाले को, इस प्रकाश को दुनिया में फैला करके अज्ञानता का अंधकार समाप्त करने में सहयोग किया है, उसके लिए जिसने तन मन धन न्योछावर किया है, वही ब्रह्म सृष्टि है। ये आधा वाक्य है। पूरा वाक्य क्या है जो इसमें लिखा नहीं है लेकिन छिपा हुआ है, वो ये है कि जो ऐसा नहीं करता वो ब्रह्म सृष्टि नहीं है। आप व्याकरण में देखें, अंग्रेजी व्याकरण में इधर के साथ में और जुड़ा रहता है, निधर के साथ में नॉर जुड़ा रहता है। इसका मतलब क्या है कि तो ठीक है, नहीं तो नहीं। सीधा तात्पर्य ये है इस चौपाई का कि सोइ सोहागिन धाम में जो करसी इत रोशन, जो इस जागनी के ब्रह्मांड में ब्रह्मवाणी का प्रकाश करेंगे वही ब्रह्म सृष्टि है, अन्यथा नहीं। और ब्रह्म सृष्टियों का और अधिक लक्षण बताते हुए आगे कहते हैं, तौल मोल दिल माफक देसी सुख सबन। सबसे पहले ब्रह्म सृष्टि क्या करती है? तुलना करती है। मोल अर्थात मूल्यांकन करती है, कीमत लगाती है कि मुझे जो चीज़ मिल रही है वह कितना कीमती है, उसकी कितनी कीमत है। सामान्य चीज़ मिली है, सामान्य ज्ञान मिला है, अथवा ऐसा ज्ञान मिला है जो आज तक ब्रह्मांड में नहीं था। इसी तरह से तुलना करती है। तुलना हमेशा दो अथवा उससे अधिक वस्तुओं में, व्यक्तियों में, स्थानों में होती है। तो यह तुलना कैसे करनी है? ये प्रकरण जिस समय अवतरित हुआ उस समय अवस्था कैसी थी कि एक तरफ Satguru के नाम पर जो गादीवाद की प्रथा चली थी, तो उस जिस गादी पर बिहारी जी महाराज बैठे थे, कुछ सुंदर साथ की श्रद्धा है उनके ऊपर कि ये Satguru की गादी पर बैठे हुए हैं। उन्होंने जाहिरी गादी को देखा, बातिनी रूप से वही Satguru श्री इंद्रावती जी के हृदय धाम में विराजमान हुए हैं, इसको भी अनेक सुंदर साथ ने पहचाना। तो अब दो अलग-अलग वर्ग हो गए, आस्था के दो अलग-अलग केंद्र हो गए। तो ब्रह्म सृष्टियों के लिए चुनना है, ये तुलना करनी है दोनों में कि जाहिरी गादी को हमें अपनाना है अथवा युगल स्वरूप जिस हृदय धाम में विराजमान है ऐसे अर्श कहलाने वाले मोमिन दिल को गादी मानना है। तो ब्रह्म सृष्टि तुलना करेगी, इसी तरह से मूल्यांकन करेगी। उस समय क्या था, आज भी आप देखिए और उस समय भी देखिए। मूल्यांकन अथवा जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि कीमत लगानी है कि जो चीज़ हमें मिल रही है वो कैसी है। बिहारी जी जब चर्चा करते थे तो उनकी चर्चा में या तो श्री देवचंद्र जी के द्वारा कही गई कुछ बातें जो रटी रटाई होती थी उनका वर्णन होता था, या फिर बहुत सारे किस्से कहानियां जो उन्होंने सुन रखे हैं अथवा जो उन्होंने स्वयं रच रखे हैं। जैसा कि हमारे यहाँ एक कहावत कही जाती है कि कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। तो कहीं कहीं का मिला करके बिहारी जी चर्चा किया करते थे, तो वो चीज़ भी सुंदर साथ को मिल रही है। अब उसकी कीमत लगानी है कि बिहारी जी हमें जो दे रहे हैं उसका मूल्य क्या है, और श्री जी साक्षात अक्षरातीत स्वरूप जिनके माध्यम से परमधाम की वाणी अवतरित हो रही है, तो अब उन दोनों के बीच में मूल्यांकन करना है सुंदर साथ को। आज भी परिस्थिति लगभग वैसी ही है। श्री जी के समकक्ष तो कोई हो नहीं सकता इस जागनी के ब्रह्मांड में, लेकिन आज भी दो अलग-अलग प्रकार की विचारधारा है, दो अलग-अलग आस्था के केंद्र हैं। एक आस्था का केंद्र ऐसा है जो सिर्फ ईंट, सीमेंट, अच्छे-अच्छे संगमरमर जिसको टाइल्स कहते हैं, ऐसे टाइल्स से बने हुए स्थान है, जो स्थान तो बहुत चमकदार है, घूमने के लिए, सेल्फी लेने के लिए, फोटो खींचने के लिए तो वो स्थान अत्यंत उपयुक्त है, लेकिन ब्रह्मवाणी के ज्ञान का प्रसार अगर उस स्थान से नहीं हो रहा है, अगर किसी तरह की चर्चा सुनने को मिल रही है वह भी ब्रह्मवाणी के सिद्धांत के विपरीत है, तो एक आस्था का केंद्र वह भी है। और दूसरा, जहां बहुत अच्छे प्लास्टर किए गए दीवार तो नहीं है, बहुत अच्छे अच्छे टाइल्स तो नहीं लगे हुए हैं, कुटिया जैसे स्थान है, झोपड़ी जैसे स्थान है, लेकिन अगर उस स्थान में किसी परमहंस का वास है, आप देख लीजिए, जिस समय परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी के तन से जागनी की लीला हो रही थी, तो वहां पर आज के मंदिर, मठ अथवा आश्रम कहलाने वाले स्थानों की तरह चमक धमक नहीं थी, लेकिन फिर भी उनके हृदय से ज्ञान और प्रेम का ऐसा प्रवाह चला कि उनके द्वारा जो जागृति फैली, आज बहुत बड़े बड़े मठ, मंदिर और उस मंदिर के पुजारी, उस मठ के मठाधीश, ऐसे गादी के गादीपति मिलकर के भी नहीं कर पा रहे। जैसी प्रेम की रसधारा एक परमहंस की कुटिया से बह सकती है, वैसी रसधारा संपूर्ण ब्रह्मांड में कहीं नहीं मिल सकती। तो इसलिए आज भी आस्था के दो तरह के केंद्र हैं, एक जो सिर्फ स्थान है और दूसरा वे स्थान जहां चमक धमक तो नहीं है लेकिन ज्ञान और प्रेम का प्रवाह चल रहा है। तो अब सुंदर साथ का की आस्था दोनों की तरफ है। कोई परंपरावश कि हमारे पूर्वज इसको मानते आ रहे हैं, हमारे पुरखे इसको मानते आ रहे हैं तो हमें मानना चाहिए, ऐसा सोच करके भी उन स्थानों पर आस्था रखते हैं। ये सोच करके कि यहाँ पर श्री Prannath जी विराजमान हुए थे किसी समय में, उस पर आस्था रखते हैं। और कुछ समझदारी पूर्वक ये सोच करके कि यहाँ से हमारे Prannath जी की वाणी की रसधारा बह रही है, राज्य का जो वांग्मय स्वरूप है उसके ज्ञान की रसधारा बह रही है, तो ऐसे स्थानों में अपनी आस्था रखते हैं। तो सुंदर साथ को मूल्यांकन करना है, कीमत लगानी है। क्या ब्रह्म सृष्टियों के लिए संपूर्ण ब्रह्मांड के खजाने को एक तरफ रख दिया जाए और एक तरफ राज्य का प्रेम रखा जाए, एक तरफ राज्य का आनंद रखा जाए, तो ब्रह्म सृष्टि के लिए क्या प्रिय है? जो भी ब्रह्म सृष्टि होगी वह तो यही चाहेगी कि संपूर्ण ब्रह्मांड का जो धन है उसको मैं ठुकरा सकती हूँ राज्य के लिए। ब्रह्म सृष्टि की तो यही आवाज होती है कि सारा ब्रह्मांड भी एक तरफ हो जाए। इंद्रावती जी क्या कहती हैं कि मेरी धनी तुम्हारी साहेबी, ब्रह्मांड की साहेबी की तो बात अलग है, वो तो राज्य की साहेबी को भी ठुकरा रही हैं। कहती हैं मेरे धनी तुम्हारी साहेबी, तुम अपनी राखो आप।
इश्क दीजो मोहे मेरा यही सो, इश्क दीजो मोहे आपनो मेरा यही सो मिलाप। कि आप मुझे अपना इश्क दीजिए, आप मुझे अपना प्रेम दीजिए, जिससे कि मैं आपसे मिलाप कर सकूं, मुझे आपकी भी साहेबी नहीं चाहिए। तो फिर चौदह लोकों के ब्रह्मांड की साहेबी किस काम के। तो इसी तरह से इस संसार का कितना भी वैभव क्यों न हो, ब्रह्म सृष्टि उसके ऊपर राज्य के प्रेम को, उनके आनंद को और उनके वास्तविक ज्ञान को ही प्राथमिकता देती है। अन्यथा बड़े महाराज जी की कुटिया में कोई नहीं पहुंचता। आज संसार के पास वैभव है, लेकिन संसार क्या चाहता है? आनंद चाहता है और शाश्वत आनंद चाहता है। अगर ऐसा नहीं होता तो अमेरिका और यूरोपीय जितने देश हैं वहाँ के लोग तो बहुत अमीर होते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं? आपने देखा होगा, आप कभी हरिद्वार गए होंगे, देहरादून गए होंगे, या फिर भारत के भी अन्य स्थानों में भी घूमे होंगे जिनको हम तीर्थ स्थान कहते हैं, धार्मिक स्थान। ऐसे स्थानों में आपको ऐसे लोग दिखाई पड़ेंगे जो अंग्रेज होते हैं, लेकिन यहाँ आकर के यहाँ की संस्कृति में रल मिल जाते हैं, यहाँ की संस्कृति में घुल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर उनको प्रेम मिलता है, यहाँ पर उनको आध्यात्मिक आनंद मिलता है। तो संसार का वैभव अगर एक संसारी सामान्य व्यक्ति होकर के ऐसे यूरोप के लोग ठुकरा सकते हैं, तो जिन्होंने ब्रह्म सृष्टि का दावा किया है उन ब्रह्म सृष्टियों के लिए संसारी वैभव, संसारी वैभव में डूबे हुए <clears throat> मठ, मंदिर, आश्रम, चाहे वो कोई भी हो, अगर वहाँ केवल संसारी वैभव है, राज्य का ज्ञान नहीं है, सुंदर साथ का प्रेम नहीं है, तो ब्रह्म सृष्टि के लिए वह फिर किसी काम का नहीं। क्योंकि कोई भी सुंदर साथ, आप अपने हृदय में हाथ रख करके विचार करके देखिए कि कोई सुंदर साथ किसी भी धार्मिक स्थान में केवल भोजन के लिए नहीं जाता। एक मैं उदाहरण देना चाहता हूँ, हो सकता है किसी को उस उदाहरण से दुख हो अगर, लेकिन मैं सच्चाई कह रहा हूँ, किसी को बुरा नहीं लगना चाहिए। पन्ना धाम में जब सुंदर साथ पहुँचते हैं तो कोई भी सुंदर साथ, आपने देखा होगा कि भिन्न भिन्न स्थानों में भिन्न भिन्न सुंदर साथ के द्वारा भोजन बांटी जा रही होती है, भोजन की व्यवस्था की गई होती है। और भोजन की व्यवस्था में ऐसा कोई छप्पन भोग नहीं होता है, सामान्य खिचड़ी होती है, देखने में सामान्य लगती है, सामान्य रोटी सब्जी दाल का भोजन मिलता है सुंदर साथ को, लेकिन वहाँ जो प्रेम मिलता है, वहाँ की भूमि में जो एक आजकल की बोलचाल की भाषा में कहे तो सब उसको वाइब्रेशन कहते हैं, आभा मंडल कह लीजिए उसको, वहाँ की भूमि में जो आभा मंडल है और सुंदर साथ वहाँ पर साक्षात श्री जी का स्वरूप विराजमान है ऐसा मान करके जब गए होते हैं तो वहाँ मिलने वाली खिचड़ी में, वहाँ मिलने वाली सादी खिचड़ी में, सादा रोटी सब्जी और दाल में छप्पन भोग का स्वाद आता है। सुंदर साथ वैसे तो पन्ना का जो स्थान है वह देखने में भी एक दर्शनीय स्थल के रूप में भी बहुत सुंदर है, लेकिन अगर ऐसा नहीं भी होता तब भी सुंदर साथ वहाँ पर जाता, क्योंकि वहाँ पर कोई सुंदर साथ वहाँ के पत्थरों को देखने के लिए, वहाँ की अच्छे अच्छे चमकदार टाइल्स को देखने के लिए कोई नहीं जाता है। हो सकता है सुंदर साथ को उस पाँच दिन के शरद पूर्णिमा के कार्यक्रम में, चाहे वो पाँच दिन का हो सात दिन का हो, वहाँ पर उनको भौतिक आनंद की अनुभूति नहीं होती है। भौतिक कौन सी सुविधा वहाँ पर मिल रही है? बिल्कुल सामान्य सुविधा मिलती है और कई बार तो सुंदर साथ की भीड़ इतनी हो जाती है कि वह सुविधा भी नहीं मिल पाती है। लेकिन फिर भी श्री जी के प्रति प्रेम के कारण, अक्षरातीत श्री राज जी के प्रति प्रेम के कारण वहाँ जो एक आनंद मिलता है, उस आनंद के कारण सुंदर साथ उन भौतिक कष्टों को झेलते हुए, कई सुंदर साथ मैंने देखे हैं वहाँ पर, मैं पिछले लगभग बारह तेरह साल से पन्ना धाम जा रहा हूँ, नंगे पैर घूम रहे होते हैं, पैर में छोटे छोटे गिट्टियाँ पत्थर चुभते हैं, लेकिन फिर भी सुंदर साथ के मुख से उफ नहीं निकलती, बस वहाँ पर परिक्रमा लगाते रहते हैं, चर्चा सुनते रहते हैं, वहाँ बैठ करके ध्यान कर रहे होते हैं। छोटी सी छोटी सेवा मिल जाए तो अपने आप को कृतकृत्य समझते हैं। कारण क्या? कि वहाँ की भूमि में वह प्रेम है। अगर आप किसी भी मठ में जाएं, किसी बड़े-बड़े मंदिर में जाएं और वहाँ पर अगर प्रेम न मिले, वहाँ पर वाणी की चर्चा न मिले, वाणी का गायन न मिले और केवल ये कह दिया जाए कि नहीं यहाँ पर तो हमने राज्य रखे हुए हैं, आप दर्शन कर लो, इतना ही पर्याप्त है, तो कोई इसके लिए नहीं जाता है। इसीलिए सुंदर साथ तुलना करता है। आज कोई भी सुंदर साथ जिसने ब्रह्म सृष्टि का दावा किया है, एक उदाहरण के लिए हमारा कोई मंदिर है, Prannath जी मंदिर है, जो जीर्ण शीर्ण अवस्था में है और वहाँ पर ब्रह्मवाणी की चर्चा हो रही है, और वहीं पर अक्षरधाम हो, चाहे वह इस्कॉन के मंदिर हो जो भव्य बनाए गए हैं, जहाँ की रचना बहुत सुंदर होती है। <clears throat> किसी सुंदर साथ को पूछा जाए कि आपको विकल्प दिया जाता है, आप कौन से मंदिर में जाएंगे, तो सुंदर साथ कहेंगे कि नहीं हम तो Prannath जी मंदिर में जाएंगे। क्यों? रचना की दृष्टि से, बाह्य संरचना की दृष्टि से अगर देखा जाए तो ये मंदिर जिनका मैंने नाम लिया, चाहे वह स्वामीनारायण का अक्षरधाम हो, चाहे इस्कॉन मंदिर हो, बहुत ही अच्छे बने होते हैं, लेकिन वहाँ पर अक्षरातीत का ज्ञान तो नहीं मिल रहा होता है, परम धाम का ज्ञान, वहाँ का प्रेम नहीं मिल रहा होता है, तो ब्रह्म सृष्टि के लिए वह फिर किसी काम का नहीं है। इसीलिए सुंदर साथ मूल्यांकन करता है, कह रहे हैं तौल मोल दिल माफक देसी सुख सबन, पहले सुख लेगी।
फिर देगी, क्योंकि क्या कहा, पहले सुख सुहागनी पीछे सुख संसार। तो पहले सुहागिन ब्रह्म सृष्टि उस सुख को लेगी, ग्रहण करेगी, क्योंकि अगर खुद के पास नहीं होगा तो भला दूसरे को क्या दे सकते हैं। तारतम्य में क्या कहा कि ए सतवाणी मत के लेऊं जो इनको सार। फिर आगे कहते हैं इन सार में कई सत सुख सो में निर्णय करूं निर्धार। आगे क्या कहा, ए सुख देऊं ब्रह्म सृष्टि को तो मैं अंगना नार। दो अलग अलग स्टेप हुए। पहला स्टेप जिसमें वाणी का मंथन करके उस पर चल करके युगल स्वरूप के अपने हृदय धाम में बैठाने का सुख लेना है और उसके साथ साथ में ब्रह्म सृष्टियों को वो सुख देना है। कहते हैं देसी सुख सबन सभी ब्रह्म सृष्टियों को वो सुख देगी। और उन्हीं ब्रह्म सृष्टियों की पहचान और आगे बताते हुए कहते हैं साथ माहे सैया धाम की ईमान वाली सिरदार। सुंदर साथ कौन है? सिरदार सुंदर साथ कौन है? तारतम्य लेने वालों की संख्या तो बताया जाता है कि 40 लाख है, लेकिन उनमें विशेष शोभा सिरदार सुंदर साथ की शोभा प्राप्त किसे है? जिनके अंदर ईमान है। जिनके अंदर जितना ईमान होगा वह समर्पण भी उतना ही करेंगे, और जो जितना समर्पण करेगा उसको शोभा भी उतनी ही मिलेगी। छत्रसाल जी ने सबसे अधिक समर्पण किया तो उनको उतनी ही शोभा मिली। लालदास जी ने भी अपने तरफ से सर्वस्व समर्पण किया, उनको वैसी ही शोभा मिली। मुकुंद दास जी ने जैसा समर्पण किया उनको वैसी ही शोभा मिली। और ऐसे बहुत सारे सुंदर साथ हैं जिनकी चर्चा, जिनका नाम हमने अभी लगभग एक महीना भी व्यतीत नहीं हुआ, बीतक की चर्चा में हम सुन चुके हैं। तो इसीलिए जिसका जि-, जितना ईमान होगा, प्रेम वह उतना ही लेकर आएंगे, समर्पण वो उतना ही करेंगे। तो ऐसा समर्पण करने वाले सुंदर साथ को कहा गया सिरदार सुंदर साथ। इसके लिए आवश्यक है ईमान। आज क्या होता है सुंदर साथ में, तारतम ग्रहण करते हैं। तारतम लेने के बाद कुछ सुंदर साथ जिनको अगर लौकिक कष्ट आ रहे हैं, कहते हैं कि चलिए लौकिक कष्ट आ रहे हैं, शारीरिक रूप से कमजोरी लग रही है, किसी ने निर्देश दे दिया कि आप हनुमान जी का व्रत रख लीजिए तो आप स्वस्थ हो जाएंगे, क्योंकि हनुमान जी को तो बल का प्रतीक माना जाता है। किसी को कोई कमी आई, पढ़ाई में कमजोर हुआ तो किसी ने कह दिया कि आप गणेश जी का व्रत कर लीजिए, वो बुद्धि के मालिक कहे जाते हैं। आप सरस्वती जी की उपासना कर लीजिए, सुंदर साथ कर लेते हैं।
ईमान का तात्पर्य क्या है? दृढ़ विश्वास होना राज्य के प्रति। और दृढ़ विश्वास का मतलब क्या? बिना पहचान के तो विश्वास नहीं आ सकती। और अगर आपने इतनी भी पहचान नहीं की कि संसार में जितने देवी देवता हैं, महापुरुष हैं, वो सभी भी राज्य की ही उपासना करते हैं, उनका ही ध्यान करते हैं, उनकी भक्ति करते हैं, तो फिर पहचान क्या हुई फिर? और जिसको इतनी पहचान हो जाती है उसको इतना पता चल जाता है कि जड़ में पानी डालते हैं तो पूरे पेड़ के पत्ते पत्ते में डालने की ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह से अगर हमने राज्य को रिझा लिया तो सब रिझ गए। किसी साधु ने कहा, एक साधे सब सधे और सब साधे सब जाए। एक को अगर पकड़ लिया तो सारे सद जाते हैं, अगर सबको खुश करने की कोशिश करेंगे तो कोई भी खुश नहीं होगा। फिर ना आप राज्य को रिझा पाएंगे न उन देवी देवताओं को। एक बार क्या हुआ कि ये केवल दृष्टांत है, वास्तविकता नहीं है, लेकिन समाज में परिस्थिति कुछ ऐसी ही है। कहा जाता है कि तीन दोस्त थे, आपस में विवाद छिड़ा। एक Hindu था, एक मुस्लिम था और एक ईसाई था। आपस में विवाद छिड़ गया कि किस किसका धर्म बड़ा है, किसका भगवान बड़ा है। तो सबने कहा, ये निर्णय लिया कि हम पहाड़ की चोटी पे जाकर के कूद जाते हैं, अपने अपने भगवान का नाम लेंगे, अपने अपने आराध्य का नाम लेंगे, और जो आकर के बचाएगा उसका धर्म श्रेष्ठ है, उसके आराध्य श्रेष्ठ है। तो सबसे पहले मुस्लिम कूदा या अल्लाह कहते हुए, तो अल्लाह ने आकर के बचा लिया उसको। ईसाई भी कूदा इसी तरह से, परमात्मा का नाम लिया, परमेश्वर का, कूद गया, उसके ईश्वर ने उसको बचा लिया। अब एक Hindu कूद जाता है वहां से, अब सबसे पहले वो सोचता है किसका नाम लूं, शिव जी का नाम लिया, और अगले ही पल फिर विष्णु भगवान का नाम ले लिया कि हे भगवान, विष्णु भगवान बचा लो मुझे। शिव जी तैयार हुए आने के लिए, तब तक उन्होंने सोचा अच्छा मुझे भ्रम हुआ है, शायद विष्णु भगवान का नाम लिया इसने। विष्णु जी तैयार हो रहे थे, तब तक उसने गणेश जी का नाम लिया। तो विष्णु जी ने कहा अच्छा गणेश को बुला रहा है, मुझे नहीं। गणेश जी तैयार हुए थे, तब तक हनुमान जी का नाम लिया। तो गणेश जी ने सोचा अच्छा हनुमान को बुला रहा है, तो गणेश जी रुक गए। हनुमान जी तैयार हो रहे थे, तब तक उसने देवी माता का नाम लिया। अब देवी माँ तैयार होने लगी और इधर हनुमान जी ने सोचा कि मुझे नहीं बुलाया है। ऐसा करते करते उसको जितने देवी देवता का ना, के नाम याद थे सबका नाम लेता गया, सब एक दूसरे के के ऊपर टालते रहे और वो बंदा नीचे गिर गया। परिणाम आप सब समझ सकते हैं।
मतलब क्या इसका? ये केवल एक दृष्टांत है, लेकिन समाज की परिस्थिति कुछ ऐसी ही है कि एक के ऊपर ईमान नहीं है। कहावत कही जाती है कि आधी छोड़ पूरी को धावे, आधी मिली ना पूरी पावे। और यहाँ तो क्या हो रहा है कि आपको पूरा मिल रहा है, लेकिन उस पूरी को छोड़ करके आधे अधूरे के चक्कर में फंस रहे हैं, तो न इधर का पूरा मिल रहा है और न आधा मिल रहा है। तो इसको ईमान नहीं कहते। और ब्रह्म सृष्टि के लक्षण बताते हुए कहा कि ब्रह्म सृष्टि तो ईमान वाली होती है। ब्रह्म सृष्टियों के पांच प्रमुख लक्षण बताए जाते हैं, जिसमें क्या कहा कि महामती कहे ईमान इश्क की, पहला लक्षण ही ईमान बताया, उसके बाद इश्क, फिर शुक्र, गरीबी, सब्र। इनविध रूहें दोस्ती धनी की, प्यार कर सके त्यों कर। तो सबसे पहले ईमान, तो जिसके अंदर ईमान होगा वही वास्तव में ब्रह्म सृष्टि है। और ऐसी ब्रह्म सृष्टि क्या करेगी? कहते हैं सो धन धाम को तौल सी। कैसी ब्रह्म सृष्टि परम धाम के धन की तुलना करेगी। परम धाम का धन क्या है? राज्य का ज्ञान, उनका प्रेम, राज्य के ज्ञान के द्वारा प्राप्त होने वाला ईमान, फिर प्रेम, और फिर राज्य का सौंदर्य, परमधाम का सारा का सारा खजाना वह परमधाम का धन है। अब एक ब्रह्म सृष्टि जो अभी पूर्ण रूप से जागृत नहीं हुई है, बौद्धिक जागृति हुई है, उनके लिए ये सरल रास्ता बताया गया है। क्योंकि आज क्या है, दावा करने वाले तो बहुत हैं कि हम समाज को सही रास्ता दिखा रहे हैं, हम सच्चे Satguru हैं, Satguru का दावा करने वाले लोग बहुत हैं। स्वघोषित 108, 1008, 1,00,008 अनंत विभूषित Satguru जगतगुरु कहलाने वाले भी बहुत हैं। अब हमें तुलना करनी है, हमें लक्षण देखना है, क्योंकि आपके सामने नमक, चीनी, फिटकिरी इन सबको पीस करके अलग-अलग ढेर रखा जाए, आप क्या कहेंगे? देखने में तो सब एक जैसे लग रहे हैं, क्या करेंगे आप? देखेंगे उसके लक्षण। कसेला है तो कहेंगे फिटकरी है, मीठा है तो कहेंगे चीनी है, नमकीन है तो ऑब्वियसली नमक है। तो आपको लक्षण देखना है कि आप जहां से परमधाम का धन खोजना चाहते हैं, क्या वहां पर ये ये चीजें हैं? आप देख लीजिए कि परमधाम का ज्ञान, परमधाम के ज्ञान की पहचान, राज्य की पहचान, और फिर परमधाम में राज्य के अंदर जो प्रेम है उस प्रेम की झलक आपको किससे मिल रही है, उसको आप Satguru समझिए। इसलिए कहते हैं सोधन धाम को तौल से। ऐसी ब्रह्म सृष्टि जो खोज के क्रम में है अभी, वो देखेगी वो देखेगी और देखने के बाद क्या करेगी, कहते हैं करसी दृढ़ निर्धार। एक बार देखने के बाद जब उसको पहचान हो जाएगी, जैसे इस संसार में एक गुरु होता है, वह शिष्य बनाने से पहले क्या करता है, जैसे घड़ा खरीदते हैं ना, तो घड़ा खरीदने से पहले हम ठोक पीट करके देखते हैं। वैसे ही गुरु भी शिष्य बनाने से पहले परखता है, परीक्षा लेता है। वैसे ही अध्यात्म के क्षेत्र में भी अगर आपको किसी को गुरु बनाना है तो आपको भी परीक्षा लेनी पड़ेगी। आप अंधभक्त बनेंगे तो क्या होगा, किसी साधु ने कहा गुरु लोभी चेला लालची दोनों खेले दाव, भव सागर में डूबते बैठ पत्थर के नाव। चूंकि सदगुरु की प्राप्ति होने के बाद हमें करना क्या होता है, सदगुरु के प्रति समर्पण। और समर्पण अगर आप किसी के ऊपर करने जा रहे हैं तो आपको तो परखना होगा ना कि जिसको मैं अपने जीवन की बागडोर दे रहा हूं, जिसको मैं अपना सर्वस्व समर्पण कर रहा हूं, उसके अंदर वास्तव में ये गुण तो नहीं। नहीं तो समाज में बाबा बहुत हैं, कई बाबा ऐसे हैं जो जेल में हैं और कई बाबा ऐसे हैं जो जेल जाने के कगार पर हैं। तो इसलिए आपको पहले तुलना करनी है कि लक्षण क्या होने चाहिए। जिसको हम सदगुरु मानने जा रहे हैं, जिसको हम सदगुरु स्वीकारने जा रहे हैं, उनके लक्षण क्या होने चाहिए, उनकी रहनी कैसी होनी चाहिए, पहले रहनी को देखिए। क्योंकि अच्छी अच्छी बातें करने वाले तो बहुत हैं, क्या कहते हैं ना, पर उपदेश कुशल बहुत रे, जे अचरही ते नर न घने रे। तो अच्छी अच्छी बातें करने वाले तो बहुत हैं, लेकिन उसको अपने आचरण में किसने उतारा है, पहले ब्रह्म सृष्टि वो देखेगी, फिर उसको अपना सदगुरु मानेगी, सदगुरु मानने के बाद उसके ऊपर ईमान लेकर के आएगी और फिर उसके निर्देश पर चलेगी। और उस निर्देश पर चल करके क्या होगा, सदगुरु की प्राप्ति होने के बाद खोजत खोजत सदगुरु पाइए और सदगुरु संग करतार, तो सदगुरु के साथ तो राजी होंगे। और जब सदगुरु को हमने अपना बागडोर सौंप दिया तो सदगुरु हमें राज्य के पास तक ले जाएंगे। इसीलिए हमें पहले परखने की ज़रूरत है, तौलने की ज़रूरत है, तुलना करने की ज़रूरत है। और फिर क्या कहते हैं अगली चौपाई में, ये चौपाई बहुत ही महत्वपूर्ण है कि तुलना किस किस चीज़ में करनी है। अगर हमें किसी के ऊपर ईमान लाना है तो ईमान लाने से पहले हमें क्या क्या देखना है। कहते हैं पहले तौले बुद्ध जागृत, पहले जागृत बुद्धि को देखेंगे कि जागृत बुद्धि कहाँ पर है अभी। उसके बाद पीछे तौले धनी आवेश, राज्य का आवेश किस तन में विराजमान होकर के लीला कर रहा है। जैसे बिहारी जी गादी पर बैठे हुए हैं, राज्य की गादी तो है, सब सुंदर साथ उनको धामधनी धामधनी कह करके प्रणाम तो कर रहे हैं, लेकिन सूरत पहुंचने के बाद श्री जी ने क्या क्या कहा कि अगर उनके अंदर राज्य का आवेश होता तो ये ऐसा कदापि नहीं करते। धाराबाई को सुंदर साथ से बहिष्कृत कर रहे हैं, रूपा राधा को भी उन्होंने बहिष्कृत कर दिया था, उनकी वजह से फूलबाई जी को अपना शरीर त्याग करना पड़ा था। रामजी भाई को उन्होंने सुंदर साथ में स्वीकार ही नहीं किया, उनको केवल गरीब जान करके, और यहाँ तक कि उन्होंने नियम बना दिया कि एक तो नीच जात को सुनाइयो नहीं तारतम, तो जातिवाद का, फिर विधवा स्त्री को तारतम न देने का, ऐसे अनेकों उन्होंने ऐसे नियम बनाए और फिर सुंदर साथ को वो परम धाम से बहिष्कृत करते जा रहे थे। इसीलिए ये तुलना करनी है कि राज्य का आवेश जिस तन में बैठ कर के लीला कर रहा है, क्या उनकी रहनी, उनके लक्षण ऐसे हो सकते हैं भला? फिर आगे और तौलें इश्क तारतम, उनके अंदर परमधाम का प्रेम है कि नहीं उसकी तुलना करेगी। तारतम ज्ञान है कि नहीं, तारतम ज्ञान है कि नहीं का मतलब ऐसा नहीं कि चौपाई रट लिया, Tartam-Vani को उन्होंने समझा है कि नहीं, जीवन में उतारा है कि नहीं, वो देखेगी। फिर कहते हैं तब पलटे उपलो भेष, और इतना सब कुछ परखने के बाद में उल्टा भेष पलटने का मतलब क्या है, उपला भेष पलटने का, कि पहले वो तुलना करेगी, अब जब वो देख रही है, जब परमधाम की ब्रह्म सृष्टि देख रही है, एक सुंदर साथ, मान लीजिए उदाहरण के लिए कोई एक व्यक्ति है, वो जब ढूंढ रहा है तो पहले तो शरीर को ही देखेगा ना कि फलाना व्यक्ति है, उसके अंदर ये लक्षण है कि नहीं, ये व्यक्ति इसके अंदर ये लक्षण है कि नहीं, तो पहले वो व्यक्ति भाव से देख रहा है। उसके बाद जब उसने लक्षण देखा, जब उसको दृढ़ विश्वास हो गया कि हाँ इनको मैं अपना Satguru मान सकता हूँ, ये वास्तव में Satguru कहलाने योग्य हैं और इनके ऊपर ही मुझे समर्पित होना चाहिए, तब क्या होगा, वो उपला भेष मतलब शरीर भाव से वो ऊपर उठ जाएगा। क्योंकि बिना शरीर भाव से किसी शरीर के प्रति तो हमें समर्पित नहीं होना है ना। झंडू दत्त जी का जो शरीर था उसके प्रति तो किसी ने समर्पण नहीं किया, उनके हृदय में जो युगल स्वरूप विराजमान है तो राज्य का स्वरूप मान करके उनके प्रति सुंदर साथ समर्पित हुए। उनके अलावा भी जितने परमहंस हुए उनके हृदय में राज्य विराजमान है, तो यह मानते हुए शरीर भाव से ऊपर उठ करके ही उस सुंदर साथ को, उस परमहंस को शरीर भाव से ऊपर मान करके ही सुंदर साथ ने समर्पित किया। इसको कह रहे तब पलटे उपलो भेष, कि वह बाह्य वेशभूषा से, भाषा के बंधन से, जाति के बंधन से परे उठ जाएंगे। एक अगर लौकिक दृष्टि से देखें तो परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी, जिनके तन का नाम झंडू दत्त है, वह तो यूपी में पैदा हुए, उत्तर प्रदेश में, लेकिन आज चाहे कोई व्यक्ति नेपाल में पैदा हुआ हो, चाहे कोई सुंदर साथ अमेरिका में रह रहा हो, चाहे कोई गुजरात में रह रहा हो, हो सकता है एक सामान्य सुंदर साथ में जाति का प्रांत का भेद हो, लेकिन परमहंस तो सार्वभौमिक होते हैं। कोई गुजरात में पैदा हुआ सुंदर साथ ये नहीं कह सकता कि मैं तो गुजरात का हूँ, मैं यूपी वाले परमहंस को क्यों प्रणाम करूँ, मैं तो सिर्फ गुजरात वाले परमहंस को ही मानूंगा, ऐसा तो कोई नहीं कहता। इसको कहते हैं उपली भेष को हटाना, बाह्य वेशभूषा, भाषा, जाति, प्रांत, वर्ग, वर्ण के भेद को समाप्त करना। परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी भौतिक दृष्टिकोण से संपन्न नहीं थे, लेकिन जितने भी अमीर लोग थे जो जिन्होंने उनकी पहचान की थी, उन्होंने अपना सर्वस्व, अपनी सारी अमीरी उनके चरणों में सौंप दी थी। अगर उपलो भेष जो है, बाह्य वेशभूषा, भाषा, वर्ण, वर्ग का भेद होता तो ये गरीब ये अमीर कोई समर्पण कैसे कर पाता। तो समर्पण करने के लिए बाह्य चीज से ऊपर उठ करके, जो चीज़ हमें दिखाई पड़ रही है उनसे ऊपर उठ करके हमें उनके अंदर के स्वरूप को पहचानना होगा, उनके अंदर कौन सी शक्ति लीला कर रही है उसकी पहचान करनी पड़ेगी, तभी ये उपलो भेष, तभी ये बाह्य वेश समाप्त हो सकता है, मिट सकता है। इसीलिए जितने सुंदर साथ इस चर्चा को सुन रहे हैं, सभी सुंदर साथ से ये प्रार्थना कि हम भाषा, प्रांत, जाति, अमीर, गरीब, रंग, इन सब के भेद में ना पड़े। हम इस गादी के अनुयायी हैं, हम इस स्थान के अनुयायी हैं, चाहे वो श्री Prannath-Gyanpeeth हो, चाहे श्री Prannath जी मंदिर हो, चाहे वो कोई भी हो, हम किसी के भी भेद में ना पड़े कि हम इससे जुड़े हुए हैं तो हम इस चीज़ को नहीं मानेंगे, इससे जुड़े हुए हैं तो इस चीज़ को नहीं मानेंगे। जहाँ कहीं भी अगर आपको लगे कि ये ब्रह्म सृष्टि के लक्षण है, ये जो आचार्य हैं अथवा ये जो गुरु हैं इनके अंदर Satguru के लक्षण हैं, तो उनकी बातों को हमें मानना चाहिए, चाहे प्रत्यक्ष रूप से हम आ पाएँ अथवा ना आ पाएँ, लेकिन उनकी बातों को, उनके आदेश का हमें अनुसरण करना चाहिए। पहले प्राचीन काल में भी ये कहा जाता था, गुरु कहते थे, गुरु जो करते हैं वो नहीं करना है हमें, गुरु जो कहते हैं वैसा हमें करना है, वैसे ही Satguru के आदेश का हमें पालन करना है। तो पहले ये जो तीन चौपाई कही गई है, सभी सुंदर साथी मैं आग्रह करूंगा, सबके पास अभी पर्याप्त समय है। कीर्तन का पंचानबे नंबर का प्रकरण है, इसकी पहली, दूसरी और तीसरी चौपाई है। जितने सुंदर साथ इस चर्चा को सुन रहे हैं और आगे सुनेंगे, इस चौपाई के अर्थ को एक बार देख लें।
कि हमें किस किस चीज़ में कैसे कैसे तुलना करनी है और इसको लागू कीजिए। किसी भी भाषा के बंधन में, वर्ण के बंधन में, प्रांत के, देश के, जाति के, गादी के, मंदिर, आश्रम, मठ, मठाधीश और किसी भी लौकिक गुरु के बंधन में आप मत बंधिए, क्योंकि आत्मा बंधन में बंधेगी तो फिर मुक्त कौन होगा? ब्रह्म सृष्टि बंधन में स्वयं बंधने वाली नहीं है, ब्रह्म सृष्टि तो बंधन से मुक्त कराने वाली है। तो आप किसी भी चीज़ के बंधन में न बंध करके सत्य की पहचान करके उस सत्य को स्वीकार कीजिए और उस सत्य को अंगीकार कीजिए और उस पर उसका अनुसरण कीजिए। तो सभी सुंदर साथ से यही प्रार्थना है मेरी कि सभी सुंदर साथ हो सके तो संपूर्ण प्रकरण को पढ़ें, बहुत अच्छी बात है। नहीं तो इन तीन चौपाइयों का अर्थ और भावार्थ आप टीका में से देख लीजिए और फिर उसको अपने अंदर आत्मसात करने का प्रयास कीजिए। और चूंकि अब तो समय हो चुका है, चर्चा को समाप्त करने से पहले मैं सभी सुंदर साथ की एक राय जानना चाहूँगा कि हम इस वार्षिक उत्सव के कार्यक्रम को यूट्यूब और जूम दोनों के माध्यम से लाइव दे रहे हैं। दोनों अलग-अलग डिवाइस का हमने प्रयोग किया है। यूट्यूब के लिए अलग डिवाइस है और जूम के लिए अलग डिवाइस है। ऐसा हमें इसलिए करना पड़ा क्योंकि कल सुंदर साथ की शिकायत थी कि आवाज़ बहुत कम आ रही है। आज कल से थोड़ा सा सुधार है, लेकिन हम ऐसा चाह रहे थे कि यूट्यूब पर ही सीधा प्रसारण किया जाए, क्योंकि जूम में बहुत सारी डिस्टर्बिंग आ रही है सुंदर साथ को। हाँ, बस आप सब सुंदर साथ से ये राय लेनी है कि अगर हम सिर्फ यूट्यूब पर प्रसारित करें, आवाज़ सही रहेगी उस बात की गारंटी हम देते हैं, रिकॉर्डिंग बहुत सही आएगी। तो आपको जूम में अपनी शक्ल दिखानी है या फिर अच्छी रिकॉर्डिंग में चर्चा सुननी है, एक बार आप जिन जिन को भी परेशानी हो रही है या जिनको कोई परेशानी नहीं है, ये दोनों तरह के सुंदर साथ जो जूम के माध्यम से सुनना चाहते हैं या फिर यूट्यूब के माध्यम से सुनना चाहते हैं, या तो आप मुझसे संपर्क कर लीजिएगा फेसबुक के माध्यम से, या पुकार जी जिनका जिनकी फेसबुक आईडी में लगभग सभी सुंदर साथ होंगे, उन सबसे हम दोनों से आप संपर्क करके आप अपनी राय दे सकते हैं। आप अगर दोपहर तक दे देंगे, दोपहर के एक या दो बजे तक दे देंगे, तो हम फिर कल के लिए उसी तरह की व्यवस्था करेंगे कैसे देनी है, क्योंकि दोनों के माध्यम से अगर हम कर रहे हैं तो फिर वो क्लियरिटी, वो क्वालिटी सही नहीं आ पा रही है। तो इसलिए आप सब सुंदर साथ से हम ये राय जानना चाहते हैं। इन्हीं किस इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रणाम जी।